वेलकम स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स आगे हम complex analysis में Uniqueness Theorem करेंगे। तो ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट थ्योरम है। देखिए अब जो मैंने ये स्टेटमेंट्स लिखी है, ठीक है, ये इसका सबसे बेसिक वर्जन है कि हम इसको किसी डिस्क में प्रूफ करते हैं, बट एक्चुअल में जो Uniqueness Theorem है वो हम एक डोमेन में प्रूफ करते हैं और वो भी मैं आपको बाद में करवाऊंगा। तो सबसे पहले इसको देखते हैं। देखिए बहुत ही आसान सा प्रूफ है, मैं आपको बहुत इजी वे में इसका प्रूफ करवाऊंगा। देखिए जब भी आपके पास ना एफ ऑफ जेड एक एनालिटिक फंक्शन आ जाता है डिस्क में, तब हम क्या करते हैं, उसकी टेलर सीरीज एक्सपेंशन लिख लेते हैं। सिंस एफ इज़ एनालिटिक इस डोमेन में, ठीक है, तो मैं एफ ऑफ जेड को क्या लिख सकता हूँ, is equal to a naught plus a one z minus z naught plus a two z minus z naught का whole square plus a three z minus z naught का whole cube plus and so on. किसके लिए? वो सब z माइनस z नॉट जो कि इस आपकी डिस्क में है, ठीक है। तो हमने इसको ये लिख लिया। अब हमारे को गिवन क्या है कि zn एक सीक्वेंस है डिस्टिंक्ट पॉइंट्स की कन्वर्जिंग टू z नॉट, और अगर एफ ऑफ zn आपका ज़ीरो हो जाता है for each n belongs to, मतलब कि हमारे को क्या कह रहा है बेसिकली, पहले इसकी स्टेटमेंट को समझते हैं कि हमारे पास एक डिस्क है और सेंटर्ड अबाउट z नॉट, कि अगर हमारे पास एक ऐसी सीक्वेंस है इसमें जो कि आपकी इस पॉइंट पे कन्वर्ज कर रही है, और अगर एफ जेड इन सभी पॉइंट्स पे ज़ीरो है, जो ये सीक्वेंस है इन सभी पॉइंट्स पे ज़ीरो है, ठीक है, जो इस पॉइंट पे कन्वर्ज कर रही है, तो पूरा का पूरा एफ जेड आपका इस पूरी की पूरी स्पेस में ज़ीरो होगा। मतलब कि अगर ये सिर्फ इतने से पॉइंट्स पे ज़ीरो है सीक्वेंस वाले जो इस पे कन्वर्ज कर रहे हैं, तो वो पूरे के पूरी आपकी इस रीजन में ज़ीरो होगा। आपको ये प्रूफ करना है, ओके। तो यहाँ पे हमारे पास जो zn सीक्वेंस है वो अप्रोच कर रही है z नॉट पे। एफ ऑफ z इसमें एनालिटिक है तो कॉन्टिन्यूस भी होगा। अगर कॉन्टिन्यूस है तो एफ ऑफ zn की जो सीक्वेंस होगी वो पक्का एफ ऑफ जेड नॉट पे कन्वर्ज करेगी। ओके, नाउ हमें गिवन क्या है कि एफ ऑफ जेड एन इन सभी पॉइंट्स पे ज़ीरो है फॉर ऑल जेड एन पे, मतलब कि जो एफ ऑफ जेड एन वाली हमारी ये सीक्वेंस बनी है, ये सीक्वेंस क्या है, एक ज़ीरो सीक्वेंस है, that is zero comma zero comma zero comma, है ना, सभी पॉइंट्स पे ज़ीरो है। और ये कन्वर्ज किस पे कर रहा है, ज़ीरो पे। तो that means f of Z n जो हमारी सीक्वेंस है वो किस पे कन्वर्ज कर रही है, ज़ीरो पे। इधर हम कह रहे हैं कि f of Z n sequence converge कर रही है एफ ऑफ जेड नॉट पे, और हमें पता है कि, अ, सीक्वेंस का जो लिमिट पॉइंट होता है जिस पे वो कन्वर्ज करती है, ठीक है, वो यूनिक होता है। तो इसलिए यहाँ पे हम लिख लेंगे कि जेड नॉट सीक्वेंस है वो आपकी कन्वर्ज कर रही है एफ ऑफ जेड नॉट पे। तो इसका मतलब यहाँ से क्या हो जाएगा कि जो एफ ऑफ जेड नॉट है वो आपका ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। अब एफ ऑफ जेड नॉट की वैल्यू निकालनी है तो इसमें आप जेड की जगह जेड नॉट सब्सटीट्यूट कर दीजिए। अगर आप यहाँ पे जेड नॉट सब्सटीट्यूट करोगे जेड को तो ये सारा ज़ीरो हो जाएगा और वो बन जाएगा ए बन जाएगा आपका, दैट इज़ ए नॉट। तो यहाँ से क्या इम्प्लाइज हुआ कि आपका जो ए नॉट की वैल्यू है वो ज़ीरो हो जाएगी। बस इसी तरह से आपको हमने ए नॉट को ज़ीरो प्रूफ कर दिया, फिर वैसे ही हम ए वन को, ए टू को, ए थ्री, इन सभी को ज़ीरो प्रूफ करते रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ से हमने ये क्लेम कर लिया कि ए नॉट हमारा ज़ीरो हो जाएगा। अब नेक्स्ट पार्ट देखिए, यहाँ पे मैंने ए नॉट को ज़ीरो क्लेम कर लिया है ना, तो मैं इसको यहाँ पे इरेज कर देता हूँ ना कि यहाँ पे हमारे पास ये नहीं आएगा। ओके, अब हमारे पास जो एफ ऑफ जेड बचा है वो ये बचा है। तो अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ से z माइनस जेड नॉट सभी में से कॉमन ले लेता हूँ, ठीक है, और इसके साथ इसको डिवाइड कर देंगे इधर। तो हमारे पास यहाँ पे बच जाएगा a one plus a two z minus z naught का whole square plus a three z minus z naught, मैंने z माइनस जेड नॉट लिया ना तो सिर्फ एक ही बचेगा यहाँ पे, यहाँ पे आपका स्क्वायर आ जाएगा।
तो हमने ये लिया और इसको बेसिकली दोनों तरफ उससे डिवाइड कर दिया। तो अब देखिए ये किसके लिए वैलिड है, for all z minus z naught जो उसके पॉइंट्स हैं, है ना। तो अभी जब हमने ये डोमेन बनाई थी, जो हम सीक्वेंस ले रहे थे, अब ये सीक्वेंस है ना, तो ये सीक्वेंस के पॉइंट्स तो भी इस डोमेन में ही पड़े हैं सारे के सारे, है ना। तो इसका मतलब वो जेड एन के लिए भी ट्रू होगा। तो हम पुट कर देते हैं z को जेड एन, ठीक, यहाँ पे आप जेड एन ले लेते हैं, मतलब कि आप कोई भी एक मेंबर ले सकते हो उसका। तो यहाँ पे Z n minus Z naught बन जाएगा, which is equal to a one plus a two Z n minus Z naught plus a three Z n minus Z naught का whole square plus and so on, ठीक है। अब इन सभी पॉइंट्स पे एफ ऑफ जेड एन, तो ये तो हमारा सारा का सारा ज़ीरो है, ठीक है। तो अगर हम सीक्वेंस की बात करें तो फिर से ये हमारे पास जो है एक ज़ीरो सीक्वेंस बन जाएगी। ये हमारे पास क्या बन जाएगी, यहाँ पे एक ज़ीरो सीक्वेंस बन जाएगी, है ना। और Z n sequence Z naught पे कन्वर्ज कर रही है, तो हम क्या करते हैं, दोनों तरफ लिमिट ले लेते हैं, that is taking limit n approaches to infinity. अब ये तो हमारे पास ज़ीरो सीक्वेंस है, तो ये सारी की सारी ज़ीरो सीक्वेंस तो आपकी ज़ीरो पर ही कन्वर्ज करेगी। उसके बाद ये Z n sequence Z naught पे कन्वर्ज करेगी, तो आपका ये ज़ीरो हो जाएगा, ये ज़ीरो हो जाएगा, और यहाँ पे सिर्फ ए वन बचेगा। तो इसका मतलब ए वन की भी वैल्यू यहाँ से आपके पास प्रूफ हो जाएगी कि वो क्या है, ज़ीरो है, ठीक है। तो आप इतना कर लेंगे, फिर हमारे पास क्या बच जाएगा, हमारे पास ए नॉट और ए वन ज़ीरो हो गए हैं, तो मैं इसको भी इरेज कर देता हूँ यहाँ से। अब फिर से मैं क्या करूँगा, अब z माइनस जेड नॉट का होल स्क्वायर कॉमन आ रहा है, तो हम वो कॉमन ले लेंगे और नीचे इसको डिवाइड कर देंगे, तो ये बन जाएगा a two plus a three z minus Z naught plus a four z minus Z naught का whole square and plus so on.
अब फिर से आपको वही काम करना है कि z की जगह आपने एक सीक्वेंस पुट कर देनी है उसमें, दैट इज़ जेड एन। ये सीक्वेंस फिर से ज़ीरो और लिमिट आपने एन अप्रोचेस टू इन्फिनिटी लगा देना है, तो ये तो ज़ीरो सीक्वेंस ही बन जाएगी, ये टर्म्स फिर ज़ीरो हो जाएंगी और फिर यहाँ से आपके पास ए टू क्या आ जाएगा ज़ीरो। तो इसी तरह कंटिन्यू प्रोसेस अगर हम करते जाएंगे इस सारे के सारे कोफिशिएंट्स ज़ीरो होते जाएंगे, ठीक है। तो कंटिन्यू इन सच मैनर, ठीक है, a n become zero for all n के लिए। तो इसका मतलब आपका जो एफ ऑफ जेड फंक्शन है वो क्या बन जाएगा, एक ज़ीरो हो जाएगा for all z minus z naught mod less than r के लिए। तो इस तरह से आप इसको इजीली प्रूफ कर सकते हैं। तो ये बेसिक है आपका यूनिकनेस का ना, डोमेन में कैसे प्रूफ करेंगे वो हम अगले लेक्चर में सीखेंगे।